हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का आपके अपने फैमिली teachers adda 247 YouTube channel पे। मेरा नाम निधि अरोरा है। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे EMRS TGT की फॉर्म फिलिंग की स्टेप बाय स्टेप प्रक्रिया। तो मैं आपको एक एक चीज़ स्टेप बाय स्टेप बताऊंगी। I hope आप लोग जो है वीडियो को एंड तक देखेंगे और अपने जो भी डाउट्स हैं by the end comment section में ड्रॉप कर देंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले रिक्वेस्ट करूंगी कि आप लोग लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए इस सेशन को, सो that जिन भी स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम आ रही है वो फॉर्म को तसल्ली से फिल कर सकें। चलिए अब देखते हैं फटाफट से कि ये जो पेज है खुलेगा कैसे। जब आप गूगल पे टाइप करेंगे EMRS TGT form fill, तो यहाँ पे आपके पास पहला ही लिंक आ जाएगा आ, कि कैसे आपने फॉर्म फिल करना है। अब मैं एक्सपेक्ट कर रही हूँ कि आप लोग न्यू रजिस्ट्रेशन करने के लिए जा रहे हैं, तो आप लोग न्यू रजिस्ट्रेशन करेंगे, ठीक है। यहाँ पे सब कुछ दिया गया है, ये लिंक पे क्लिक करना है और अगर आपने रजिस्टर कर लिया है तो आपने अपने एप्लीकेशन नंबर, पासवर्ड और वो कोड डालना है। तो जब मैं न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करूँगी तो ऐसे कुछ आपके पास में खुल जाएगा। तो मैं आपको जो है स्टेप बाय स्टेप बता देती हूँ। तो यहाँ पे हमारे न्यू रजिस्ट्रेशन में गाइडलाइंस दी गई हैं, आपको पहले तो उसको अच्छे से रीड आउट कर लेना है ताकि आप फॉर्म फिलिंग के टाइम पे कोई गलती ना करो। स्टूडेंट्स के मैसेजेस आते हैं, मैम ये गलती हो गई, आप क्या करें। करेक्शन विंडो ओपन होने की वेट ना करें और पहले ही फर्स्ट अटेम्प्ट में ट्राई करें कि आप अच्छे से फॉर्म फिल करें, ध्यान से, माइंडफुली एंड केयरफुली। तो सबसे पहले तो यहाँ पे दिया गया है कि आपको इंस्ट्रक्शंस को केयरफुली रीड करना है, ठीक है। आप कैसे कर सकते हैं online through the official website H T T P S colon दो स्लैशेज हैं E M R S dot tribal dot G O V dot in slash, ठीक है। उसके बाद आपने इंश्योर करना है क्या आप उस एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के अंडर फॉल करते हो TGT में, ठीक है। उसके बाद अगर आपका जो प्राइस है वो फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ है तो आपको लास्ट में पेमेंट करना है। किसके लिए नो फी है? जो कैंडिडेट्स एस सी, एस टी या P W B D category के, उनके लिए कोई फी नहीं लगेगा, ठीक है। तो आपको इस चीज़ का ख्याल रखना है। फी सबमिट होगी नेट बैंकिंग के through, credit card, debit card, ये लास्ट में पेमेंट ऑप्शन में आपको दिख जाएगा। उसके बाद यहाँ पे स्टेप्स हैं। सबसे पहले तो आपको रजिस्टर करना पड़ेगा अपना एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड डाल करके। दूसरे स्टेप में आपने अपनी personal details के साथ साथ अपने एप्लीकेशन फॉर्म को कंप्लीट करना है, ठीक है। आ, इसमें आपके पास में इमेजेस, फोटोग्राफ्स और सिग्नेचर्स होने चाहिए, स्कैंड इमेजेस होनी चाहिए फोटोग्राफ्स की और सिग्नेचर की, ये होना चाहिए अपनी पासपोर्ट साइज फोटो। और उसके लिए भी मैं आपको आगे आगे स्टेप बाय स्टेप बताती रहूंगी। आपने examination fee net banking, debit card या क्रेडिट क्रेडिट कार्ड के थ्रू ही पे करना है। उसके बाद पासवर्ड्स को लेकर के ख्याल रखना कि पासवर्ड स्ट्रॉन्ग कैसे हो सकता है, आठ से तेरह कैरेक्टर का हो, ठीक है, एक कैपिटल लेटर हो अपर केस और बाकी सारे स्मॉल हो सकते हैं, एक लोअर केस भी होगा तो स्ट्रॉन्ग रहेगा कम से कम, और न्यूमेरिक वैल्यू एक रखना, नंबर्स या डिजिट्स, और स्पेशल कैरेक्टर्स इन प्रकार के आप रखना जो सिंबॉलिक वे में आपके काम आते हैं।
उसके बाद हम बताते हैं, आपने अपना अगर पासवर्ड रीसेट करना हो तो कुछ सिक्योरिटी क्वेश्चन आपसे पूछेगा, उसको हमेशा याद रखना, उसके थ्रू आप रीसेट कर सकते हो। और एप्लीकेशन नंबर जो है कंप्यूटर जनरेटेड कंफर्मेशन पेज के साथ मेंशन होगा, ठीक है, आपको हर केस में वो मिलेगा। तो ज़रूरी है कि आप एप्लीकेशन नंबर जो प्रिंटेड है कंफर्मेशन पेज पे उसको चेक कर लें, क्रॉस वेरीफाई कर लें। नोट ये है, नोट डाउन करना है कि अगर एप्लीकेशन नंबर केयरफुली आपने उसको फिल करना है, जो भी करेक्शन के लिए दिया नहीं जाएगा, तो मतलब एप्लीकेशन नंबर में आप कुछ प्रॉब्लम नहीं कर सकते हैं। जब आप ये पढ़ लेंगे तो आप टिक करेंगे और क्लिक here से प्रोसीड कर देंगे और यहाँ से आपकी स्टेप बाय स्टेप जो है फॉर्म की प्रक्रिया शुरू होती है। तो जो पहला स्टेप है ना, इसमें आपकी पर्सनल डिटेल्स मांगी गई है, जैसे कि आपका नाम कैप्स लॉक ऑन करके कैपिटल लेटर्स में केयरफुली भरना, फादर्स नेम, मदर्स नेम, अपनी डेट ऑफ बर्थ, इसमें डेट है, मंथ होगा, ईयर है, ये फिल कर देना। जेंडर आप फिल कर देना, मेल फीमेल, आइडेंटिटी टाइप आप फिल कर देना, और अपना मतलब आप जो भी आईडी प्रूफ देंगे वो टाइप करना, और उसके बाद यहाँ पे पैन नंबर इन्होंने दिया हुआ था तो वो पैन नंबर लिख दिया है, ठीक है। मैं पर्सनल इन्फॉर्मेशन लीक नहीं करूंगी। प्रेजेंट, अब आपका अभी के एड्रेस की बात हो रही है, आपका हाउस नंबर, लोकेलिटी, आपकी locality, country, state, district, pin code, email address दो बार कंफर्मेशन मांगेगा, कॉपी पेस्ट नहीं होगा, दोनों बार दोबारा लिखना पड़ेगा आपको ईमेल एड्रेस, याद रखना इस चीज को। आगे चलते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। अब जैसे ही आप ये फिल कर देंगे ईमेल एड्रेस तक, तो यहाँ तक हमने देख लिया था, आपका मोबाइल नंबर दो बार पूछा जाएगा कंफर्मेशन के लिए, ठीक है। लैंडलाइन नंबर हो तो ठीक है, वरना ऑप्शनल है। उसके बाद आपके पास परमानेंट एड्रेस के लिए भी पूरा कॉलम आएगा। अगर आपका परमानेंट एड्रेस कुछ और है तो वो फिल कीजिए, अगर सेम है तो एक ऑप्शन आएगा सेम एज प्रेजेंट एड्रेस, उसको टिक कर दीजिए। अब आपने पासवर्ड चूज करना है, ठीक है। पासवर्ड आप चुनेंगे, चूज करेंगे, और अगर आपको आपका पासवर्ड जो है याद करने में, रीसेट में प्रॉब्लम आती है तो यहाँ पे एक सिक्योरिटी क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे, ठीक है। तीन चार ऑप्शन दिए जाते हैं, आपके पहले स्कूल का नाम क्या है, आप कहाँ रहते थे, ऐसे करके कुछ, और आपने उसका सिक्योरिटी आंसर देना है अपने दिमाग में, ऐसे नहीं तो वैसे आप पासवर्ड को रीसेट कर पाएंगे। अब ये जो यहाँ पे दिया गया है, हर डिटेल के फिल करने के बाद, हर डोमेन के बाद आपसे मांगा जाएगा, तो आपने ये सिक्योरिटी पिन मांगना है जस्ट टू इंश्योर कि आप ह्यूमन है, कोई रोबोट नहीं है, और यहाँ से आप सबमिट कर देंगे। Now after you submit आपने क्या करना है, आपके पास एक डिस्क्लेमर आ जाएगा रिव्यू पेज कि आप अपनी सारी इन्फॉर्मेशन को देख लो। अगर आप श्योर नहीं हो तो एडिट पे जाओ रजिस्ट्रेशन फॉर्म के, और अगर श्योर हो तो सबमिट पे जाओ और सेंड ओटीपी पे जाओ। यानी कि आपने पहले तो इन सभी पे टिक करना है कि आपने सारी डिटेल्स अपनी प्रोवाइड कर दी, पर्सनल डिटेल्स। उसके बाद ये डिक्लेरेशन है कि हम ये फिल कर रहे हैं और कोई गलती नहीं है इसमें, आप I agree पे चले जाएंगे अगर आप सबमिट करना चाहते हैं तो, वरना एडिट पे जाके दोबारा से चेक कीजिए, करेक्ट कीजिए जो इन्फॉर्मेशन है।
उसके बाद आपके पास एक रिव्यू पेज आ जाएगा ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का, ठीक है। एडिट या submit and send OP OTP, इन दोनों में से ऑप्शन है। ये सारी डिटेल्स आप ही के द्वारा फिल की गई हैं, सिक्योरिटी क्वेश्चन भी था और उसके बाद आपने वेरीफाई कर दिया है, ठीक है। यहाँ पे आपने सबको फिल किया, I agree किया, जैसे कि टिक करके I agree करके और आपने सबमिट कर दिया है। जैसे ही आप ये सबमिट करोगे तो आप रजिस्ट्रेशन दोबारा कर देना, ठीक है। आप, आपने मतलब न्यू रजिस्ट्रेशन के अब आप पुराने हो गए तो आप एप्लीकेशन नंबर पासवर्ड दोबारा से डालेंगे। जो हमारा ये वाला कॉलम है ना, आप इस पर दोबारा से जाकर रजिस्टर कर लीजिए। यानी कि ये जो हमारी वेबसाइट थी इसमें आपने EMRS डालना है, एप्लीकेशन नंबर, पासवर्ड, ये सिक्योरिटी पिन और साइन इन कर लेना। अब आपके पास ये वाला कॉलम जो है खुल जाएगा, ठीक है। समझ गए बात। अब हमारे पास ये सारी चीज़ें आ गई हैं, आपका नाम है, एप्लीकेशन नंबर है, यहाँ पे रजिस्ट्रेशन फॉर्म आपका कंप्लीट हो चुका है, आपने एप्लीकेशन फॉर्म और पेमेंट फिल करनी है और यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर आपका है तो यहाँ से आप कंप्लीट करेंगे और ये सारी डिटेल्स आपने फिल करनी है। आपका मोबाइल नंबर वेरीफाई हो चुका है, ईमेल आईडी भी वेरीफाई हो चुकी है। अब आपने एप्लीकेशन फॉर्म और फी पेमेंट पर जाना है। तो मैं नेक्स्ट स्टेप पर जाऊंगी, जैसे कि यहाँ दिया हुआ है आपकी पर्सनल डिटेल्स, इसको आप रिव्यू कर लीजिए। अब हमने यहाँ पर कैंडिडेट नेम आ जाएगा, डेट ऑफ बर्थ आ गई, जेंडर आ गया, फादर्स मदर्स नेम आ गया। आप अपनी नेशनैलिटी चूज कर लेना, इंडियन। उसके बाद आपसे पूछा जाएगा कि क्या आप एक पर्सन है जिनका डोमिसाइल है जम्मू एंड कश्मीर के यूटी का और डेट दी गई है 1980 से लेकर 1989 तक, तो आपने नो या येस में फिल कर देना, ठीक है। कैटेगरी आपसे पूछा जाएगा कि S C, S T, unreserved, जो भी कैटेगरी आप फिल कर देना। आपका क्या कोई बेंचमार्क है डिसेबिलिटी का, P W B D category में आप आते हैं सेक्शन 2 के तहत, ठीक है, जो 2016 में डिफाइन किया गया था, नो या येस पे टिक कर देना। एक और आपसे पूछा जा रहा है कि um, अगर um, मतलब do you need scribe writer, आपको स्क्राइब चाहिए होगी क्या चलने के लिए या राइटर चाहिए होगा अपने एग्जामिनेशन के टाइम पे, राइटिंग की लिमिटेशन होने के आ, वजह से जो टाइम लिमिट आती है, तो आप येस या नो टिक कर देंगे, इस हिसाब से आएगा। क्या आप एक एक्स सर्विस मैन है EMRS के अंडर, तो येस या नो आप टिक कर देंगे। अगर आप येस टिक करते हैं तो आपसे सब कुछ पूछा जाएगा, आपकी date of joining month year के साथ, date of retirement from the service day month year के साथ, और duration of service days months और ईयर्स में सब कुछ पूछा जाएगा। अगर आप नो करते हैं तो आप आगे बढ़ सकते हैं, ये ऑप्शन आएगा ही नहीं, ठीक है। फिर आपसे पूछा जाएगा कि आपका 3 साल का कॉन्टिन्यूस सर्विस सेंट्रल गवर्नमेंट में है क्या, किसी भी पोस्ट में सेम या एलिड एलाइड कैडर में, यस या नो आप कर सकते हैं, ठीक है। और अगर हाँ तो आप बताएंगे कि किस तरीके से आप सर्व कर रहे थे। अगर नहीं लिखोगे तो ये नहीं आएगा ऑप्शन आपके पास में, मतलब जो भी है। फिर उसके बाद में आपने मैरिटल स्टेटस अपना जो है टिक कर देना है व्हाटसोएवर, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे एक ऑप्शन आ गया कि आप किस तरीके से सर्व कर रहे थे, क्या आप EMRS एम्प्लॉय थे या फिर अदर देन परमानेंट एम्प्लॉय थे जो EMRS में थे एक एक दो हज़ार तेईस मतलब इस साल से, या फिर not applicable. इनमें से आप कुछ भी एक चुन सकते हैं इस पहले वाले क्वेश्चन के अकॉर्डेंस में।
मैरिटल स्टेटस टिक करने के बाद यहाँ सिक्योरिटी पिन आएगा, उसको टिक करके कंफर्म कर देना, ठीक है। तो यहाँ पे कॉन्टिन्यूसली चलेगा, जैसे ही आपका ये सबमिट हो गया, सिक्योरिटी पिन उसने ले लिया, आपकी डिटेल्स सेव हो चुकी हैं। आगे चलते हैं apply for exam centre and details, ठीक है। एग्जाम सेंटर में पहले तो अपनी पोस्ट लिखेंगे, tgt की पोस्ट है भाई, ये tgt का ही फॉर्म है, ऊपर लिखा भी हुआ है। यहाँ पे आपकी चॉइसेस आ जाएंगी, आपकी पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी, चार चॉइसेस आपसे पूछी जा रही है, ठीक है। तो इस साइड आपके सारे स्टेट्स हैं, राज्य, और इस टाइप में, इस साइड में आपके सारे सिटीज हैं, शहर, ठीक है। तो दिल्ली में न्यू दिल्ली, हरियाणा में चंडीगढ़ है, राजस्थान में जयपुर है, उत्तर प्रदेश में लखनऊ है। जितने भी स्टेट्स आप एक बार उन्हें देख लें और उनके सिटीज़ को। सेंटर हमेशा पास का ही चुनना, फीजिबल चुनना, ठीक है, जहाँ पे जाने आने में टाइम वेस्ट ना हो। कोई आ, मतलब आपने अगर टिकट करवा ली है, रिजर्वेशन करवा ली है, एग्जाम में अगर कोई डिस्क्रिपेंसी हो गई तो आपको प्रॉब्लम ना हो, तो पास का ही सेंटर सहूलियत के हिसाब से चुनना। छठे पार्ट में आपने अपनी रीजनल लैंग्वेज चुननी है। रीजनल लैंग्वेजेस आपको अठारह दी गई हैं, उसमें इंग्लिश हिंदी भी एक है। आपका general English, general Hindi compulsory है। अगर आप रीजनल लैंग्वेज में इंग्लिश या हिंदी में से एक चुनते हैं तो स्तर कंपैरेटिवली हायर होगा, और अगर कोई और भाषा चुनते हैं तो भी रेगुलर से हायर ही मिलेगा आपको, तो उसको सोच समझ के चुनना। सिक्योरिटी पिन फिल करने के बाद सेव एंड नेक्स्ट पर चले जाएंगे। जैसे ही आप जाएंगे तो आपसे पूछा जाएगा, कंफर्म किया जाएगा कि आप श्योर हैं कि आपको सबमिट करना है या नहीं करना है। इन डिटेल्स के हिसाब से आप आगे बढ़ेंगे क्वालिफिकेशन डिटेल्स में। क्वालिफिकेशन डिटेल्स में बढ़ते ही आपने देखना है कि यहाँ आपके पास में स्टेटस पूछा जा रहा है कि जो भी आपका एग्जाम है क्या आप पास थे, तभी तो फॉर्म फिल कर रहे हो, है ना। ईयर ऑफ पासिंग बताना है। आप अपने कोर्स और स्ट्रीम का नाम बताओगे, ये दो चीज़ें पूछी गई है। या तो आपके पास बैचलर डिग्री है रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट से अपने कंसर्न सब्जेक्ट में और आपके सारे सब्जेक्ट से तीनों सालों में, या फिर आपके पास ऑनर्स डिग्री है बैचलर की कंसर्न सब्जेक्ट में, आपके पास सब्जेक्ट है एटलीस्ट कम से कम दो सालों में, तीन सालों में से जो डिग्री कोर्स है उसमें से दो साल में आपका सब्जेक्ट होना चाहिए जिसमें आप tgt करना चाह रहे हैं, ठीक है। उसके बाद यूनिवर्सिटी या बोर्ड का नेम पूछा जाएगा, आपके सब्जेक्ट्स पूछे जाएंगे और आपका फिर बीएड की सारी डिटेल्स मांगी जाएंगी। तो हम आगे बढ़ते हैं स्टेप बाय स्टेप इसी में ही। तो जैसे हमने ये वगैरह फिल कर लिया, अपना यूनिवर्सिटी का नाम, आपका रिजल्ट किसमें था, परसेंटेज या सीजीपी में, जैसे ही आप ये फिल करेंगे ना, या यूनिवर्सिटी का नाम आपके टोटल मार्क्स, ऑब्टेन्ड मार्क्स और मार्क्स परसेंटेज में पूछ लिया जाएगा, ठीक है। अपने सब्जेक्ट्स आपको मेंशन आपके द्वारा कर दिए जाएंगे। जैसे ही आप बीएड की क्वालिफिकेशन भरोगे, पास किया आपने, ईयर ऑफ पासिंग लिखा, तो यहाँ पे आपसे कोर्स का नाम पूछा जाएगा। ये तीन ऑप्शंस है, बीएड डिग्री है, फोर ईयर का इंटीग्रेटेड कोर्स है, regional language of education of NCERT या फिर दूसरे एनसीटीई रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी के साथ अपने कंसर्न सब्जेक्ट में, या तीन साल का इंटीग्रेटेड बीएड या एमएड। इन तीनों में से आप कोई भी एक ऑप्शन चुनेंगे। जैसे ही आप यूनिवर्सिटी का नाम डालेंगे तब आपके मार्क्स वगैरह पूछे जाएंगे। तो अभी फिल नहीं हुआ है, ठीक है। यहाँ पे जैसे फॉर एग्जाम्पल।
फिल कर दिया है, यहाँ पे एक यूनिवर्सिटी का नाम फिल कर दिया था। फिर जैसे आपने यूनिवर्सिटी का नाम फिल किया तो आपसे मार्क्स, ऑब्टेन्ड मार्क्स और परसेंटेज पूछी जाएगी और आपके सब्जेक्ट्स पूछे जाएंगे। उसके बाद ही आपसे कंफर्मेशन सिक्योरिटी पिन मांगा जाएगा। जैसे ही आप ये फिल कर देंगे तो आप बढ़ सकते हैं आगे। आगे बढ़ने के बाद आपकी डिग्री हो गई ग्रेजुएशन की, आपकी बीएड की डिग्री हो गई। अब हम जा रहे हैं अपनी सीटेट की डिग्री की तरफ, ठीक है। तो सीटेट में जो आपका एग्जाम है कि आप सीटेट क्वालिफाइड हो तभी आप tgt फिल कर पाएंगे, ठीक है। सीटेट क्वालिफाइंग आपने ईयर बताना है कौन से साल में थे, तो उसमें कुछ जनवरी दिसंबर के हिसाब से आपके जो ईयर दिए गए हैं, आप अपना रिजल्ट मार्कशीट देख करके चुन लेना। रोल नंबर डाल देना, सीटेट पेपर टू आपका पास होना चाहिए, वो ऑप्शन बाय डिफॉल्ट यहाँ पे आएगा, तो उस पर वो क्लिक्ड होगा, क्लिकेबल, आप चेंज नहीं कर सकते उसे, ठीक है। तो उस पर जाना, सिक्योरिटी पिन डालना, सेव एंड नेक्स्ट से आगे बढ़ जाना। जैसे ही आप आगे बढ़ेंगे अब आपने करने अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड, जिसकी रिक्वायरमेंट अब आपको देखनी, ठीक है। जैसे ही आप डॉक्यूमेंट अपलोड पे जाएंगे तो आपके पास में फोटोग्राफ का एक ऑप्शन आ गया है। डॉक्यूमेंट फॉर्मेट आपका जेपीजी में होना चाहिए सिर्फ और सिर्फ। आपका मिनिमम साइज दस के बी हो, मैक्सिमम साइज दो सौ के बी, दस से दो सौ के बी से के बीच में आपका होना चाहिए। यहाँ पे आप अपने डॉक्यूमेंट्स को डाल देंगे, ठीक है। ब्राउज करके अपने फ़ोन से या लैपटॉप से जो है सिलेक्ट करके फिल कर देंगे और यहाँ पे आ जाएगा अपलोडेड लिखा हुआ। जैसे आप सिग्नेचर पे जाएंगे तो आपका सिग्नेचर का डॉक्यूमेंट फॉर्मेट जेपीजी में ही होना चाहिए, फोर से तीस के बी के बीच में ही होना चाहिए। ब्राउज पे जाएंगे, सिलेक्ट करेंगे और टिक कर देंगे, ठीक है। इस चीज़ पर जैसे ही आगे बढ़ेंगे तो हम यहाँ पर जाएंगे और यहाँ पर अब आ रहा है अपने पास में डॉक्यूमेंट अपलोड का, आ, यहाँ पे दिया गया है click here to view the uploaded document. आपने कर दिया है मतलब अपलोड, आप चेक कर सकते हैं कि हो गया कि नहीं हुआ है ढंग से, ठीक है। उसके बाद आपने यहाँ पे सिक्योरिटी पिन डालना है, सेव एंड नेक्स्ट पे जाना है, सबमिट हो गया। अब आ जाएगा आपके पास में, जैसे ही आप हुआ तो आपके पास में पेमेंट ऑप्शन, जैसे आपके पास में वो आ जाएगा कि आपने ना सारी डिटेल्स फिल कर दिया, आप एक बार रिव्यू कर लीजिए। तो एक डिस्क्लेमर आ गया, उसमें आपने सब कुछ सिलेक्ट कर देना है कि आपने सब कुछ अपना फिल कर दिया है। डिस्क्लेमर है कि मैंने केयरफुली फिल किया है, सब कुछ होशो आवाज़ में फिल किया है, ठीक है, सारे पर्टिकुलर्स मेरे ही हैं और मैं अग्री करता हूँ कि जो कैंडिडेचर मतलब अग, मेरा कैंसिल भी हो सकता है अगर मैंने गलत डिटेल फिल की है, अगर कोई फॉल्स इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करी है, और मैं सारी टर्म्स और कंडीशंस पे लागू रहूँगा। और फिर जितनी भी डिटेल्स हैं, पब्लिक नोटिसेज, एडवाइजरीज, सीबीएसई के रिगार्डिंग टाइम टू टाइम मैं चेक करता रहूँगा और ये कंडीशंस मैंने देखी है। I agree पर जाएंगे, फाइनल आपका सबमिशन हो गया है। पेमेंट के लिए मैंने आपको बताया था।
अगर आपको पेमेंट करनी है अनरिजर्व कैटेगरी में तो आप जो है करेंगे पंद्रह सौ रुपये किसी भी क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या फिर अपने नेट बैंकिंग के थ्रू, वरना एस सी एस टी अगर कोई O P W B D category का है तो कोई पेमेंट नहीं करनी है आपने। आप आगे बढ़ेंगे, अपने आप कंप्लीटेड लिखा हुआ आ जाएगा। आपने रजिस्ट्रेशन फॉर्म कंप्लीट कर लिया, एप्लीकेशन फॉर्म देख लिया और पेमेंट डिटेल्स भी हो गई, आपका एप्लीकेशन नंबर आ गया। अब यहाँ पे आप जाएंगे और अपना जो है डाउनलोड कर लेंगे कंफर्मेशन पेज। इसको डाउनलोड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उस पर आपका एप्लीकेशन नंबर मौजूद होना चाहिए, ठीक है। और यहाँ आपसे पूछा भी जाता है कि आप रिव्यू कर लीजिए फाइनल सबमिट के लिए कि क्या अगर आप चेंज करना चाहते हो इन्फॉर्मेशन तो आप लेफ्ट बार मेन्यू पे जाओ, और अगर आपने सबमिट कर लिया तो आप फिर मॉडिफाई नहीं कर पाओगे कोई भी इन्फॉर्मेशन, तो इसका आपने जो है खासी ख्याल रखना है। तो ये थी आपकी एप्लीकेशन फॉर्म की प्रक्रिया। इसके अलावा भी अगर आपके कोई डाउट्स रह जाते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में ड्रॉप कीजिए, मैं एक एफ ए क्यूज़ लेकर आकर आपके सारे डाउट्स क्लियर कर दूंगी या रिप्लाई कर दूंगी, या फिर आप मुझे पर्सनली भी रीच आउट कर सकते हैं Nidhi dot Arora at Adda twenty four seven dot com, this is my official email I D, ठीक है। तो हम जो है आपको टाइम टू टाइम रिवर्ट करते रहेंगे। इसके अलावा आप अपनी प्रेपरेशन को जो है शुरू कर दीजिए, फॉर्म फिलिंग जितना जल्दी हो सके फिल कीजिए और लास्ट डेट का इंतज़ार मत कीजिए, और साथ ही साथ में अपनी प्रेपरेशन को बरकरार कीजिए। आज टीचिंग का महापैक आपको सिर्फ और सिर्फ छब्बीस सौ रुपये में मिल रहा है। आपके पास आपका कोड है वाई फोर फोर नाइन। ये इन्फॉर्मेशन मैं सब तक पहुँचाना चाहूँगी ताकि हर एक स्टूडेंट जो है पार्टिसिपेट कर सके, कोई भी स्टूडेंट पीछे ना रहे और अपनी तैयारी के साथ लगे रहे। टीजीटी जिन्होंने फॉर्म फिल किया है, tgt के लिए अलग से बैच लेने की ज़रूरत नहीं है, टीचिंग महापैक है आपके पास। Thank you so much, like और शेयर ज़रूर करना।